आप सभी कैसे हैं? अभी इस video में हम स्टेप बाय स्टेप divide करना सीखेंगे। तो 314 में चार का divide kaise kare, या इसको आप ऐसे फ्रैक्शन के रूप में भी लिख सकते हैं। देखिए चार का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। तो यदि एक अंक की संख्या तो यहाँ एक अंक के साथ हम तुलना करेंगे। तुलना करके क्या देखेंगे, क्या यह चार से बड़ी है? नहीं है, तो फिर अगला अंक शामिल कर लो। अब चार से बड़ी है, यस। अब हम चार का पहाड़ा कितनी बार लें कि आपका इकतीस से बड़ा ना है। लगाओ दिमाग, एक चौक चौक, बे चौक आठ, तीन चौक बारह, चार चौक सोलह, पाँच चौक बीस, छः चौक चौबीस, सात चौक अट्ठाईस, आठ चौक बत्तीस। आठ बार लेते हैं तो इससे बड़ा आ गया। हमने चार का पहाड़ा सात बार लिया, कितनी बार? सात बार, तो भाग गया सात बार। कितना आ रहा है? अट्ठाईस। फिर हमने इसको घटाना होता है, कितना आ रहा है? तीन, ऊपर से चार को हम यहाँ लेके आ गए। आठ बार लेते हैं तो कितना आ रहा है? बत्तीस। कितनी बार लिया? आठ बार, आ गया बत्तीस। फिर हमने माइनस किया, कितना आ गया? दो। अब आगे divide करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पॉइंट लेंगे और इसके साथ जीरो लिख देंगे। एक चौक चौक, बे चौक आठ, तीन चौक बारह, चार चौक सोलह, पाँच चौक बीस। पाँच बार लेते हैं तो कितना आ जाता है? बीस आ जाता है। फिर हमने माइनस किया, जीरो आ गया। तो ये जीरो आपका क्या है? शेषफल है, और ये आपका भागफल है। इसके बराबर हम अपना क्या लिखते हैं? भागफल लिखते हैं। तो इस प्रकार से <coughs> ये हमने एक छोटा सा divide karna सीखा। video कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं।